अस्सलाम वालेकुम टू ऑल। आज की इस वीडियो में हम Introduction To Education से रिलेटेड फर्दर टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो टॉपिक आज हम कवर करेंगे वो हैं Aims, Goals and Objectives and Elements of Education. Difference between Aims, Goals and Objectives. Aims, Goals and Objectives में फ़र्क क्या है? Aims are based on national level, goals are based on institutional level, whereas objectives are based on classroom level. Aims are general statement, not measurable and long term. Aims जो होते हैं वो नेशनल लेवल पे बनाए जाते हैं और ये हमारे जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं वो बनाते हैं। Aims Society की नीड्स को मद्देनज़र रख कर बनाया जाता है, ये जनरल स्टेटमेंट है और इनकी जो ड्यूरेशन है वो लॉन्ग टर्म है, मतलब कि ये बहुत अरसे तक चलती हैं Aims। और ये मेजरेबल नहीं है क्योंकि इनका अरसा ज़्यादा होता है, लाइक 20 साल 30 साल, तो that's why ये मेजरेबल नहीं है। और Aims को मद्देनज़र रखकर, Aims को बेस बनाकर गोल्स बनाए जाते हैं। और गोल्स जो होते हैं वो इंस्टीट्यूशनल लेवल या कॉलेज लेवल पे बनाए जाते हैं। गोल्स स्पेसिफिक होते हैं Aims से, लेकिन गोल्स जो है वो Objectives से लेस स्पेसिफिक होते हैं। और Aims जो हैं और गोल्स, इन दोनों में यही फ़र्क है कि दोनों मेजरेबल नहीं हैं और दोनों ही लॉन्ग टर्म है। On the other hand Objectives जो हैं ये हमारे क्या हैं, शॉर्ट टर्म है और ये मोस्ट स्पेसिफिक हैं एंड मेजरेबल हैं। ये क्लासरूम लेवल पे होते हैं। लाइक के Objectives की मिसाल ऐसे कि आप कोई भी बुक ले लें, उसका कोई भी चैप्टर खोलें, उस चैप्टर के स्टार्ट में आपको Objectives लिखे हुए होंगे कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि ये सीपीयू क्या है, कंप्यूटर क्या है, उसके पार्ट्स क्या हैं। इस तरह से जो Objectives लिखे हुए होंगे वो क्लासरूम लेवल पे होते हैं, तो वो Objectives कहलाते हैं। Objectives जो है वो मेजरेबल होते हैं। नेक्स्ट है Elements of Education. Objectives, Curriculum, Teacher, Teaching Methods, Learning, Student, Society and Evaluation. Elements of Education या कंपोनेंट्स ऑफ Education ये आठ हैं।
इनमें ये सब एक सीक्वेंस में है कि अगर इनका सीक्वेंस ख़राब हो गया तो ये सही नहीं चल सकेगा Education का सिस्टम। फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है Objectives. Objectives मकासिद होते हैं। किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए हमें मकासिद तअय्युन करने होते हैं। जब हम मकसद तअय्युन करते हैं तभी हम उस चीज़ को हासिल कर सकते हैं। अब जब हमने मकासिद बना दिए तो उन मकासिद को हासिल करने के लिए हम Curriculum डेवलप करते हैं। Curriculum होता क्या? Curriculum एक्चुअली एक you can say कि एक पाथ होता है जिस पर हम चलकर अपने मंजिल तक अपने मकासिद हासिल कर लेते हैं। और Curriculum में को करिकुलर एंड करिकुलर दोनों आते हैं। करिकुलर होता है जो हमारी क्लास में पढ़ाया जाता है, लाइक हमारा सिलेबस हो गया, हमारे सब्जेक्ट्स हो गए, सब्जेक्ट डिवीजन हो गए, हमारा कोर्स कोर्स हो गया। तो अब Curriculum को हमें जो ट्रांसफ़र करेगा वो कौन होगा? वो Teacher होगा। ये सारे एक सीक्वेंस के साथ चलता है। अब Teacher कौन होता है? जो कि नॉलेज इम्पार्ट करता है Student तक। और Teacher अगर क्वालिफाइड होगा अपने सब्जेक्ट में तो ही वो Curriculum जो है वो Student तक इम्पार्ट कर सकता है। अब Teacher कैसे वो Curriculum जो है वो Student तक इम्पार्ट करेगा? According to different Teaching Methods. अब Teaching Methods किस तरीके से और कौन से डेवलप करेगा Teacher? अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट और या टॉपिक। अब लाइक इंग्लिश का हम आ, कोई पढ़ा रहे हैं तो इंग्लिश के लिए हम लेक्चर मेथड यूज़ करेंगे, और अगर हम साइंस का कोई सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग हम डेमोन्स्ट्रेशन मेथड यूज़ करेंगे या एक्सपेरिमेंट मेथड यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है Learning. Learning होता है कि Student ने कितना कुछ हासिल कर लिया, मतलब कि कितना कुछ उसकी पर्सनालिटी का मुकम्मल पार्ट बन गया। लाइक के Student जो है कि Student ने कितना कुछ सीख लिया है। Student लर्न कैसे करता है? Through observation, through experiments and through knowledge. Next है Student. Student जो है वो Elements of Education का बहुत इम्पोर्टेंट उनसर है, क्योंकि ये सारा प्रोसेस ऑफ Education का दारो मदार Student है। ये सब कुछ Student के लिए ही बनाया जाता है। Objectives हो गए, Curriculum हो गए, ये सब स्टूडेंट्स के लिए बनाया जाता है। Student चाहता है कि वो अपनी बिहेवियर में चेंज लाए। बिहेवियर में चेंज कैसे आएगा? जब वो ख़ुद चाहेगा। अब उसके बाद ये है कि Student डिफरेंट तरीक़ों से सीखता है, लाइक फॉर्मल तरीके से, इनफॉर्मल तरीके से एंड नॉन फॉर्मल तरीके से। अब फॉर्मल तरीके से कैसे सीखता है? स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन होते हैं, वहाँ जाता है, टीचर्स होते हैं क्वालिफाइड, वो उन्हें टीच करते हैं। उसके बाद होता है इनफॉर्मल। इनफॉर्मल जो है वो हम Society से, फैमिली से, फ्रेंड्स से, सिबलिंग से, कहीं से भी हम इनफॉर्मल Education हासिल कर सकते हैं। जबकि नॉन फॉर्मल होता है हम घर में बैठ के, जिसे डिस्टेंस Education कहते हैं, थ्रू ऑनलाइन हम हासिल करते हैं। इसके लिए हमें किसी चीज़ की कोई जो है वो स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्टनेस नहीं की जाती, हम अपनी टाइम में अपनी मर्ज़ी से जो है वो सीख सकते हैं। नेक्स्ट है Society, यानी कि Student ने जो डिग्री हासिल कर ली, क्या वो Society में यूज़फुल है या नहीं, मतलब कि वो इस काबिल हो सकता है कि वो कमा सके, अपने हुनर को दुनिया तक दिखा सके। तो ये Society में कि कितना वो Society में जो है वो यानी कि किस तरीके से जो अपना टैलेंट है वो दिखा सकता है Society को। नेक्स्ट है Evaluation. Evaluation एंड में की जाती है कि आया ये जो Elements of Education है, जिन चीज़ ये सब अपने मकासद हासिल कर रहे हैं या नहीं, इन सब का एक एक करके इवेलुएट किया जाता है और फिर जहाँ जहाँ मसला आता है उस मसले को ठीक किया जाता है, फिर दोबारा से इस प्रोसेस को स्टार्ट किया जाता है। आज तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।